नमस्कार दिन भर की हर खबर से आपको करने खबरदार मैं हूँ श्वेता सिंग आज सबसे पहले दिल्ली के शाहीन बाग के डेडलोग का विशलेशन करेंगे ये एक ऐसा ताला है जिसकी चाबी किसी को मिल ही नहीं रही है सुप्रीम कोट की तरफ से नियुक्त वारताकार संजय हेगडे और साधना राम चंदरन आज तीसरे दिन भी शाहीन बाग से खाली हाथ लोटाए दोनों वारताकार आज शाम तकरीबन साड़े छे बज़े शाहीन बाग पहुंचे दोनों वारताकारों की प्रदर्शनकारियों से लंबी बात चीत हुई वारताकार समझाते रहे कि आपका धरना देने का अधिकार सड़क इस्तेमाल करने के दूसरों की अधिकार से बड़ा नहीं है लेकिन प्रदर्शनकारियों की दलील ये थी कि लोगों को जो परिशानी हो रही है वो यूपी पुलिस की वज़े से हो रही है क्योंकि यूपी पुलिस ने नौईडा की तरफ से रास्ता बंद कर दिया है प्रदर्शनकारियों ने कहा है कि अम्बिलन्स और स्कूल बसों को वो जाने दे रहे हैं प्रदर्शनकारियों ने दिल्ली पुलिस पर भरोसा न होने की बात कही आज भी शाहीन बाग पर वारताकारों को कोई हल नहीं मिला लेकिन आज की पूरी बातचीत मीडिया के कैमरों में दर्ज हुई दरसल वारताकारूं के आने से पहले ही शाहीन बाग के लोगों ने चेताब नहीं दी थी कि मीडिया नहीं तो आज बातचीत नहीं वाक्ताकारों से शाहीन बाग के लोगों की बात चीत के चुनिंदांच हम आपको दिखाएंगे लेकिन उसके पहले दिल्ली आये महराश्र के मुख्य मंतरी उद्धव ठाकरे की बात सुनना जरूरी है प्रदान मंतरी नरियन रुमोदी से मुलाकात के बाद उद्धव ठाकरे ने कहा कि शाहीन बाग के लोगों को भड़काया गया उन्होंने ये भी कहा कि CAA से किसी को डरने की जबुरत ने सेनसाइस थो रहर दवर साल में होता है व अगारिक जितनी है उनको ऑश्वस्त ह ignoring किसी के भी अधिकार में किसी को भी छिन्य नहीं दूनगा तो बात सपश्ट है किसी आ गया तो किसी को डर्ने की बात नहीं है जो बी वो नेता होता है उसको समझने क्या उसकता है जब सामने आजाएगी बात पता चलेगा क्या है आप दिल्ली में रहती हूं आपको पता है दिल्ली में यह अंदोर चल रहा है मैं तुझे आज़े अगर जो कह रहे हैं वो बात बीजेपी शुरू से कह रही है कि शाहीन बाग को भणकाया गया है हाला कि आज जब वारताकार शाहीन बाग के लोगों के बीच थे तो उन्होंने हालात के लिए सरकार और पुलिस को जिम्मेदार ठेहराया सुनिए वहाँ इसे लेकर क्या संबाद हुआ वेजिए उनकी किल्टा उस्तों हमारी किल्टा है वो है तुरस्टा है मुझा के लिए उसे लाट वर कुछा मुझा जाए लूट, तो मुझा का इस तुरास आफ गोरेकर परने लिए मृट дней को जाएं मुझा के लिए इस तुरास सुनिए तुरास माल हो स्ट्रास मुनाब को परदे आपको ये पहा किनो देगी कर और है। हाम, आज जी हम स्की तरी हम देगी कर अदी तरहें के पड़िह. हम अदी कर दे तरहें, हम सकुर्ण कर दे沒錯, खुरह40 अधोर्पो तोby कम हमें र पाद में तक क्वले तो अधय को अधी आपको वो कोटी चलिए हो पूरी अशंकरत लेगक एपी कहना है कि मुर्णबाइड कापी नहीं है हमें टूरख करें बिल्टिक करें लिकित में उनों में परेकेश अपनी से लगा इसलिए हम लोग है सही अबन आच हुचित करके हम ठेलेड एस अपनो थीया दिया जाती है। कि शाहीन बाग के लोगों को पुलिस अफसरों की बात पर भरोसा नहीं है तो वारताकारों के सामने उन्होंने CAA और NRC को लेकर अपना डर भी सामने रखा आज के समबात का यह सबी आपको सुनना चाहिए जो बैदा जो ती उसमें अपने दादा का यह तो नहीं निखाबाई तो वो जेरापी के वाहर हो जए तो घरा भी दिग जिया हम इस जिसका इंसदार सब्सक्राइब करते रहेंगे जहां 24-25 सारे नासिया और NCR से लिए बैठे रहे हैं क्यांटे एक इस देश के नावित नहीं है पुरी दिली में शाहिंगा दिली का यह जिस्ता है शाहिंगा तो इंडल नहीं है मिने नाकिस्तान नहीं है तड़क की बात को एक अलग बात है यह बहुत कोटी की बात है चोब आंते हैं कि यह यह बुसल्मान नहीं होके नहीं दिये जाएगे तो रहा जाएगे चाहिए जर्शुनकर नहीं है जिन्दों इस देशन देटर ने वहां आजाम में मर रहे हैं चोब आज का मुटा जाएगे जह बूसल्मान नहीं है शाहीन बाग पर बीच का रास्ता नहीं मिल रहा है लेकिन इस पर राजनीती जूरदार हो रही विपक्ष सरकार की सम्वेदन शीलता पर सवाल उठा रहा है दूसरी तरफ बीजेपी का कहना ये है कि शाहीन बाग के लोगों को ब्रहम में रखा गया है देखे शाहीन बाग का जो मामला है हमको गुसा इस बात के उपर है सरकार के उपर कि जब सरकार बनती है तब वो किसी एक राजनेतिक पार्टी की सरकार नहीं होती है वो देश की सरकार होती है प्रधान मंतरी देश का प्रधान मंतरी होता है ग्रह मंतरी देश का ग्रह मंतरी ह आपकिसी जिलादीकारी आफिस के सामने दो दिन यूदिए आंदोलन के लिए बैठ जाएगे तो तीसरे दिन जिलादीकारी है हुआ से किसी आदीकारी को भेजता है कि जाकर पता करो कि इनकी मांग क्या है, इनका निवेदन लेकि आओ. देड़ महिने से हमारी माएं बेहने सभी जाती धरा मजब के लोग महाँ पर बैठे हुए अंदोलन कर रहे है पूरे देश भर में छोटे छोटे शाहीन बाग बनाए गए है और इसका नेतरत्व सिर्फ मुसल्मान कर रहे है ऐसा नहीं है आप शाहीन बाग जाकर देखिएगा कितने अदलित समाज के लोग वहाँ पर जुड़े है शाहीन बाग एक प्रतीग बन रहा है अंदोलन का तरीका का शांति पुन्न रूफ से अपना मांग को उठाने का और बायोलेंस से दूर रहे के मगर मजबूती के साथ अपना मांग के लिए डाटे रहना यह जो एक नया प्रतीग बन गया अंदोलन का शाहीन बाग में जो बहने धरने पर बैठी हैं वो गलत फ़हमी के वज़े से बैठी देश के प्रधान मंतरी जी ने देश के गरी मंतरी जी ने एक नहीं अनेक बार कहा है कि सिटिजन सिप अमेंडमेंट एक्टे किसी की भी नागिक्ता लेने वाला नहीं है आप कह रहे हैं कि आप किसी को परिशान नहीं करना चाहते आप परिशान होना नहीं चाहते तो फिर आप लोगों को परिशान क्यों कर रहे हैं रास्ता खोलना चाहिए हम लोग एक बार नहीं कई बार कह चुके हैं कि आप धरना समाप्त कीजिए और जो लोग धरना के और साधना रामचंदरन के अलावा रिटाइड आईयस और मुख्य सूजना आयुक्त और अल्प संख्यक आयुक्य अध्यक्ष जैसे एहम पदों पर रहे वजाहत हभी बुल्ला भी है वजाहत हभी बुल्ला को सुप्रीम कोट ने मध्यस्त के तौर पर शाहीन बाग के मसले क को देखने को कहा है आज खुद वजाहत हभी बुल्ला शाहीन बाग के मसले पर हमारे साथ बातचीत के लिए मौजूद हैं स्वागत इसर आपका अब गए वहां पर शाहीन बाग में गए हैं लोगों से बातचीत करते हुए देखा हमने बाते पहुच क्यों नहीं पारी है वारताकारों की उन तक ET ट पहले सब मैं ये बात दुरस्त करूँ मैं वारताकारों में से नहीं हूँ वारताकार केवर्द दो हैं और वो है सांधः राम राम चन्रण झालर और संजे तकि मेला तालुक है मैं वार्ण इने कर दो है और क्योंकि मैंने अपने को एक एक कंसर्ण सिटिजन समझा है और उसके उसके नाते और वो चंदरशेखर आजाद जी और अबास के साथ हमने एक इंटरवेंशन किया है तो इंटरवेंशन के नतीजे में मुझे उन्होंने नियुक्त किया है कि मैं सहायता करूं वारताकारों की तो मैं वारताकार नहीं हूँ किन्तु मेरा जो सम्भंध है वह पह्चाना है सरवोच नयाया लेने और कहा है कि कामृनीयालिटी ओफिंटरिस्ट के बारे में हमारे बात कहा कि मैं उनका हंदर्द हूँ लहादा उनकी जनता की बात मैं पाकट करूँ वारता कारों को पारता ऐसा अंदोलन होता है जिसका कोई नित्रित्व नहीं होता है कोई लीडर्शिप नहीं होती है तो उसमें बात किस से करते हैं बात किस से हो रही है जी तो इसी लिए तो बात यहीं तो इस अंदोलन की खुबी है वो जितने भी है सारे लोग और इसमें शिकाइत भी हुई है और और बात का भी हो रही है कि अब किस से बात करें एक कोई नेता इनका है नहीं लेकिन यह जो दादियां कहती है कि दादियां के ने तृत्व में हो रहा है तो उनके सबसे बात करने और इसमें जो एक सुंदरता है तो यह है कि सब मुतहित होके बात कर रहे हैं यह मैंने पाया जो मैं लेकिन मैं तो मैं जैसे मैंने कहा मैं वारता कार नहीं हूँ तो मैं कोई सिफारिश करने वाला नहीं किन्तु जो बाते मुझे मुझे सुनने में आई हैं जलता की तरफ से वे अवश्य मैं सर्वोच नायाले के सामने पेश करूँगा और वो पांचे हैं जिसके बारे में उन्हें चाहा भी है कि यह CAA की जो केस चरे रहे हैं उनके वो अलग से केस हैं लेकिन उसमें रोजाना के लिए hearing वगरा किया जा तो यह जो उनकी मांगे हैं मैं उनको पेश कर दूँगा सर्वोच नायाले के सामने परवजाद हभी बॉल्ला साब यह बात समझ में आती है वहाँ बहुत लोग उन्हें गुस्से में यह कहना शुरू किया कि हम ambulance को जाने देते हैं हम school buses को जाने दे है दो से ढ़ाई घंटे इस दिल्ली से उनको लगी जाएंगे या नॉड़ा से अब इसमें पुलिस पर आरोप वहाँ की लोगों पर आरोप ऐसे तो कभी सुलजेगा ही नहीं कोई नेतरित्व नहीं होगा तो वारता किस बात की ते जहां तक की मेरा तालुक है तो मैं सारे मैंने वहा और में मायना किया मैंने इंस्पेकशन किया बाकी बहुत स्वाथ सारे रूट्स है ये एक साइड रूट्स पे है जहाँ ये कोई हड् दिन कुछ रूट्स खोले गए थे, किस ने खोले थे, पुलीस ने खोले थे, और वहाँ यूपी पुलीस ने भी अपनी तरफ से भी कुछ रोका हुआ है, जो नोईड़ा किसी सड़क जाती है, वो यूपी पुलीस आप काफी दूर, यह नहीं कि वो प्रदर्शन के पास क्या यह सही है कि ना यह अब प्रोटेस्ट उगलते बन रहा है ना निगलते बन रहा है या फिर ऐसी ही बात हैं यह? मुझे तो किसी ने ऐसी बात कही नहीं, मेरी बड़ी बड़ी अच्छी बात हुई उनके साथ, वहाँ पूरी तरह से शांती पूरवक वाता वरण है, तो वहाँ कोई भी जा सकता है, बैठ सकता है, बात कर सकता है, और अजगतर जैसे मैंने कहा कि वो महिलाएं हैं, आगे और उनको दादियां कहा जाता है, मैंने उसके उनसे बात भी कि कि आपको तो दादियां कहते हैं, आप तो हमारी दादी तो नहीं बन सकती हैं, क्योंकि मैं स्वरम ही दादा हूँ, और आपको मैं अपनी बहनें समझता हूँ, तो इस वाता वरण में बात चीट करना सरल है, और वो जो मैंने कहा कि मेरा जो काम था कि बात चीट करवाने के लिए तियार करना लोग, वो तो मेरा काम तो बहुत ही सरल हो गया, क्योंकि वो बात करने के लिए तियार हैं, शिकायत उनकी अवश्च ये है, कि सरकार की और से कोई उनसे बात करने के लिए आया ने, अब ये सारी बातें जो वाष्टाकार हैं वो अब शनोट करेंगे और सरकार को जब सरगोष नयाले को अपना रिपोर्ट देंगे तो इसके संबन्द में वो बात करेंगे पर अदालत की तरफ से तो ये कोशिश करने को कहा गया न है कि किसी तरीके से सड़क खुले तो उसको लेकर तो कोई बढ़ात नहीं दिख रही है हुजूर आला उस सड़कें जैसे मैंने बताया आपको एक साइड रोड है जहां प्रदर्शन हो रहा है चारों तरफ और सड़कें हैं बहुत सारी सड़कें हैं और वो बंद हैं और किसे बंद हैं किसलिए बंद हैं ये बात पुलीस से पूछने की आवश्कता है चले बहुत शुक्रें आपसे बातचीत करने के लिए बजात हभी बुला कह रहे थे कि शाहीन बाग का जो मसला है वहाँ पर बातचीत हो रही है अब वहाँ से उस सड़क से लोगों का उठना न उठना कितना महत्वपूर्ण है ये इस बात पर भी उनके हिसाब से निर्भ बना हुआ है तो सबसे बड़ा सवाल ये है कि क्या सरकार को कोई पहल नहीं करनी चाहिए दिल्ली में सातों सांसद बीजे पीके हैं इसलिए उनकी और से कोई पहल को लेकर सवाल उठ रहे हैं शाहीन बाग जिस संसद ये क्षित्र के सांसद गौतम गंभीर है और इसलिए आज हमने उनसे शाहीन बाग के धरने को लेकर कुछ सीधे सवाल किये गौतम गंभीर खबदार में आपका स्वागत है सबसे पहले तो ये बताईए कि 70 दिन होने को आ रहे हैं शाहीन बाग का मामला सुलजा नहीं ऐसा लग रहा है कि उनकी जिद है तो सरकार की भी जिद है वो चीज नागरिकता देने का कानून है नागरिकता लेने का कानून नहीं अगर आपको लग रहा है कि अनर्सी आने वाले वो मारे प्रधान मंतरी जी ने क्लाराफाई कर दिये कि अनर्सी के बारे में अभी तक तो डिसकॉशन भी स्टार्टनी हुई है और प्लस ग्रहमं यह नहीं बोल दिया कि आप अपनी डेलेगेशन भेज़े आप अपनी टीम को भेज़े वह आपको दो या तीन दिन में समय देने के लिए राजी हैं कम से कम मेरे देखते देखते उन्होंने कम से कम पचास या साथ बार यह चीज क्लारिफाइब कर दिया कि कि किसी भी सानी नागरेक को डरने की जुरूत नहीं है चाहिए वो हिंदू हो मुस्लिम हो सिख हो एसाई हो यह नागरेकता नहीं चीनी जाएगी तो देखे इससे जादा क्लारिफाइब मुझे नहीं लगता कोई भीवार कर सकते हैं पर वो लोग कह रहे हैं कि सामने आके का सामना करना पड़ रहा है दक्षन दिल्ली के लोग अलग तो लोग किसकी तरफ देखें कि उनकी सहूल्यत मौहिया होगी देखें कई न कहीं वह बहुत अनफॉचनेट है और मैं बिल्कुल मानता हूं कि अनफॉचनेट है जैसे वह ने आपको बोला है कि अल्टिमेटली देखें सरकार आपकी ही चुनीवी सरकार है सरकार की जिम्मेदारी बनती है कि आपके डाउस क्लियर करने के सरकार ग्रह मंत्री जी ने प्रधान मंत्री जी ने ये डाउस क्लियर करने के पूरी कोशिश करिए कहीं आपको भी सेंसिबल तरीके से सोचना पड़ेगा सेंसिब क्लारिफाय कराई है कि कभी ना कभी तो इसका सेलूशन निकलना बहुत जुरूई है सुपीम कोटे भी मीडियेटर्स भेजें आप उनकी भी बारे में बात सुनना नहीं चाहते हैं तो पर ये सच तो ये भी किसी ना किसी को तो सिलूशन निकालना पड़ेगा सरकार ने अप हमादान दोनों तरफ से निकलेगा हमारे ग्रह मंत्री जी ने आटोमाटिकली अल्रेडी बोल चुके हैं कि आप बात करने आईए और वो टाइम देने के लिए बिल्कुल रेडी है लेकिन कईना कई जो प्रोटेस्ट कर रहे हैं उनको भी तो प्रोटेस्ट लेना बहुत ज चाते ही नहीं है सिल्यूशन चाने के लिए तो आपको भी हाथ बढ़ाना पड़ेगा सरकार बिल्कुल राजी है ग्रह मंत्री जी बिल्कुल राजी है इससे जादा सरकार क्या जिम्मेदारी ले तो दूसरी तरफ से आपको भी तो कहीं ना कई एक स्टेप सरकार तबी इसका सिल्यूशन निकलेगा और हर पारलिमन्ट जैसे प्लाटपॉर्म पे हमारे ग्रह मंत्री जी ने सौट आउट कर दिया या फिर क्लारिफाय कर दिया कि CAA किसी की नागरिक्ता लेने का कानून नहीं है नागरिक्ता देने का कानून है तो आपको बिल्कु जबरा आपसन दे रहे हैं कि अगर प्रतेनिदी मंदल जाए नियम अनुसार जाए तो ग्रह मंत्री मिलेंगे शाहिन बाग के प्रोटेस्टन से? आप ये बोलें ग्रह मंत्री जी को कि हम सब मिलकर हम सब इकठे आपके सामने आपसे बात करने आएंगे अपने जो इंपॉर्टन लोग हैं उनकी टीम भेजिए और जो भी आपके डाउट है वो उनकी जिम्हेदार ये क्लारिफाय करना बहुत शुक्रिया गौतम गंभीर हम से बातचीत करने के लिए तो वैसे सुप्रीम कोर्ट ने भी अपनी तरफ से ये सपश्ट किया हुआ है कि आपके पास अधिकार है कि आप विरोध करें लेकिन दूसरों के किसी सड़क को इस्तेमाल करने क्या अधिकार या उनकी सहुल अधिकार नहीं हो सकता। मनुझ तिवारी अंग्रेजी और हर्याणवी में बोल रहे हैं जबकि वास्तव में उनका उरिजिनल वीडियो हिंदी में हैं। के जरिये किया गया है उसी को डीप फेक तकनीक कहा जाता है इसे आर्टिफिशल इंटेलिजेंस का इस्तेमाल करके बनाया जाता है जो बिल्कुल असली जैसा लगता है। लेकिन नक असली होता नहीं है। वाइस मीडिया की रिपोर्ट के अनुसार बीजेपी ने माना है कि उसने मनुझतिवारी की ये डीप फेक वीडियो दिल्ली चुनाओ से एक दिन पहले यानी 7 फरवरी को रिलीज किये थे। इसका मकसद दिल्ली चुनाओ से पहले वोटरों तक अपनी पहुच बढ़ाना था। डीप फेक वीडियो को करीब 5800 वाटसाप डूप्स पर शेर किया गया था जो करीब 1.5 करोड लोगों तक पहुच जा था। जानकारी के अनुसाब बीजेपी के लिए इन वीडियोज को चंडिगर की एक कंपनी ने बनाया था। इसे लेकर कई अमेरिकी मीडिया हाॉसेस ने चिलता जता है कि भारत में डीप फेक टेकनोलजी का इस्तेमाल राजनीतिक पार्टियों के लिए होने लगा है। ऐसे में अमेरिका में होने वाले राश्टुपती चुनावों में भी इसका असर देखने को मिल सकता है। भारत में ये पहली बार है जब चुनाव प्रिचार में किसी भी रूप में ऐसे वीडियो इस्तेमाल किये गए। ये डीप फेक वीडियो किस तरह असली और नकली चहरे का फर्क मिटा देते हैं आप देखें। अधाई हो आप सभी को क्योंकि अभी अभी नागरिकता संसोधन बिल राज्यसभा से भी पास हो गया। बड़े दुख की बात कि अरविंद केजरिवाल और आम आदमी पार्टी इसके विरोध में खड़ी हो गई है। Friends, I am here just to ask about the work accounted for. केजरिवाल said that he will start 500 new schools. Have they started? He said they will install 15 lakh CCTV cameras. Have they installed? सार्याने मेरा जैसिरी राम, दोस्तों मैं सिर्फ काम का हिसाब लेना आया सुन। केजरिवाल ने कहा था, आप 200 स्कूल बनेंगे, बनें से के 15 lakh कैमरे लाऊंगा, लाएं से के बीजेपी का कहना है कि उसने दिल्ली चुनाव में डीप फेक वीडियो का प्रयोग सिर्फ एक प्रयोग और परीक्षन के तौर पर किया था, लेकिन दुनिया भर में इसे लेकर चिंता जताई जा रही है। चिंता की बात ये कही जा रही है कि फेक न्यूज के बाद अब ये डीप फेक वीडियोज एक बड़ा सरदर्ब बन कर सामने आए हैं। आशंका उन्हें ये है कि भारत ही नहीं पूरी दुनिया की राजनीते में इस तक्नीक के इस्तमाल से किसी के भी खिलाफ गलत प्रचार आसानी से किया जा सकता है। लेकिन खुद मनुझ दिवारी को ये नहीं पता कि वीडियो किसने बनाया और कैसे वाट्साप पर डिएड करोड़ लोगों को मेसेज भेज कर इसका परीक्षन किया गया। मनुझ दिवारी से जब हमने बात की तो उन्होंने इसके बारे में पूरी जानकारी होने से इंकार किया। कि उन्होंने ये माना कि उन्होंने अपना वो वीडियो तो जरूर देखा है जिसमें वो हर्यानवी बोल रहे हैं। लेकिन वो खुद उन्होंने रिकॉर्ड नहीं किया। मनुझ दिवारी इस डीप टेक्नोलोजी की तुलना फिल्मों की डबिंग से भी कर रहे है। कुछ एक देखा बट वो मुझे पता नहीं किस ने किस ने बनाया। मतलब वो ऐसा नहीं को हमारे ट्वीटर आइडी से या फेस्बुक से कोई किसी ने ऐसे भेजा मुझे भी मैंने भी देखा पर उसके वारे हमको जानकरी नहीं। सटीक बिठाया है ऐसे बिठाया लगता है जिलकुब जैसे बिलकुल हर्यान भी आप ही बोल रहे हैं कई भासाओं में हैं। ये तो कोई बड़ी टेक्नोलोजी थोड़ी है फिल्मे रोज डवी होती है आपको देखते समय थोड़ी लगता है कि वो बोलने वाला बाद में बोल रहा है ये तो होता ही रहता है तो डवीं करना किसी वीडियो पे ये बहुत बड़ी बात नहीं है तो तमाम फिल्में वर्ल्ड एकनॉमिक फोरम के सम्मेलन में भी इस डीप फेक तक्नीक को प्रदर्शित किया गया था, तब आज तक की टीम ने भी इस तक्नीक का डेमो किया था, आर्टिफिशल इंटेलिजेंस की मदद से इंसान के चेहरे को बदलने और किसी और की तस्वीर और विडियो को कि और की आवाज से मिक्स कर देने जैसे तरीके दीप फेक विडियो की तक्नीक में शामिल होते हैं, इसे इंसान का अंदाज, आवाज और हाव भाव तक बदले जा सकते हैं, लेकिन देखने में सब कुछ असली लगता है, जानकारों के अनुसार, भारतिय राजनीती में जहा पहले से ही फेक न्यूस का बोलबाला है, वहाँ अब ये डीप फेक विडियोज क्या गुल खिलाते हैं, ये सामने आने में ज्यादा समय नहीं लगेगा देश पर जान कुर्बान करने वाले शहीदों को पूरा देश सिल्यूट करता है, लेकिन आज हम सिल्यूट करेंगे एक शहीद की पतनी को, जो अपने पती के सपने को पूरा करने के लिए भारतिय सेना में अफसर बनने की तरफ कदम बढ़ा चुकी है हम बात कर रहे हैं शहीद मेजर विभूती ढोंडियाल की पतनी निकिता ढोंडियाल की, एक साल पहले पुलवामा में आतंकियों से लोहा लिते हुए शहीद हुए मेजर विभूती ढोंडियाल का पार्थिव शरीर जब देहरा दून में उनके घर पहुचा था, तो उनकी पतनी निकिता ढोंडियाल ने, जिस जजबे के साथ अपने शहीद पती को अंतिन विदाई दी थी, वो द्रिश देश कभी भुला नहीं सकता, अपने पती की शहादत के एक बरस बाद, अब निकिता उनके सपने को जल्द पूरा करने जा रही है, पती की शहादत के बाद, निकिता ने सेना में जाने का मन बनाया था, जिसके लिए वो एक साल से तयारियों में जूटी थी, निकिता ने हाल ही में SSC की परीक्षा और इंटर्व्यू पास कर लिये हैं, और अब निकिता ढोंडियाल अपने शहीद पती की तरह ही सेना में शामिल होकर देश की सेवा क एलिये तयारिए क्या आपको याद है ये तस्वीरें जिसे देखकर पूरे देश की आखों में आसु आ गये थे जब एक शहीद की पत्नी ने अपने पती को अकल्पनी अंतिम विदाई दी थी एक साल पहले पुल्वामा में आतंक्यों से लोहा लेते हुए शहीद हुए मेजर विभूती डॉंडियाल की पत्नी निकिता डॉंडियाल ने जिस जजबे के साथ अमने शहीद पती को अंतिम विदाई दी थी वो द्रिश देश कभी भूला नहीं सकता शादी के महस दस महने बाद पती की शहादत की ख़बर मिले तो मजबूत से मजबूत दिल का इन्ट्राइब अंसान भी तूट जाता है लेकिन निकिता ने दिखा दिया कि एक शहीद की पत्नी होना क्या होता है वो चाहती तो भूल जाती अपने पती से किये एक वादे को पूरा करने में अपने पती की तरह सेना में भरती होकर देश सेवा करने की रादे के साथ पूरे जीजान से औ निकिता ने शौट सर्विस कमिशन यानि SST की लिखित परिक्षा क्लियर कर लिया है इसके अलावा उन्होंने इंटर्व्यू रौंड भी क्लियर कर लिया है अब वो मेरिट लिस्ट के जारी होने का इंतजार कर रही है ताकि एक कैड़ेट के रूप में सेना में शामिल हो सके एक शहीद की पतनी अपने पती के नक्षे कदम पर चलते हुए अपने पती की तरह ही सेना में शामिल होकर देश सेवा की राहचुने पती की शहादत को शद्धांजली देने का इससे बहतर तरीका और क्या हो सकता है निकिता और देहरादून के रहने वाले मेजर डौन्डियाल ने लब मैरेज की थी जिस वक्त मेजर डौन्डियाल की शहादत हुई तब निकिता दिल्ली में एक मल्टी नेशनल कमपणी में नौकरी करती थी मुश्किल घड़ी में निकिता ने ना केवल खुद को बलकि परिवार को भी संभाला उन्होंने पती के सपने को पूरा करने को ही जिंदगी का मकसद बनाया जिसे पूरा करने में वो खुद तो जूटी ही पूरे परिवार ने भी उनका होसला बढ़ाया निकिता ने अपने शहीद पती को अंतिम विदाई देते वक जो हिम्मत दिखाई थी वो आज भी उनके होसले को बया करती है उनकी यही हिम्मत और देश के प्रती कुछ कर गुजरने की चाहत के चलते वो दिन दूर नहीं जब वो भी अपने पती की तरह स्तेयना की वर्दी पहनेंगी और अपने पती से की आवादा पूरा करेंगी हुआ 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 है दिलिप सिंग्राठोर देहरा दूर आज तक